आज हम सीखेंगे कि NPS या प्राणकार को दुबारा केसे डाउंलोड करें या केसे प्राप्त कि अजा सकता है उसको अगर आपका प्राणकार बिवाग द्वारा नहीं आया है या प्राणकार आपका गुम हो चुका है दोनों ही कंडिशन में आप बस हमारे चैनल से जोड़े रहे हैं हम देंगे हर बार आपको एक नई टेकनिकल सुचना नया तरिका जिससे हम अपने सबी ओनलाइन काम को कर सकते हैं बिल्कुल टेंशन फरी होकर तो बढ़ते हैं आगे इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है और चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो कर लें क्योंकि यह एक सेखने चैनल है सिक्सिकों से समदित सभी प्रकार के ओनलाइन काम हम आपको यहां पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे जैसे पे मनेजर, शाला दरपन, नए सेक्सिक अपडेट, नहीं बरतियां, सिक्सिक समदित सभी ओनलाइन काम और विड़ार्तियों समदित फोरम बता दिये जाएंगे तो आप चैनल को सब्क्राइब कर लें सब्क्राइब करने का तरीका पताया जा रहा है विड़ियो चल रही है उसके नीचे चैनल का नाम और सब्क्राइब रेड़ कलर में लिखा है उसको कलिक करें और बेल आइकन पर कलिक यहां लिखें NPS अपनी नोगिन आड़ी है वो यहां में यूज करनी है NPS का जो आपको काड़ आया हुआ है इसके लिए आप जहां कॉलम दिखाये तरह ओपन यूर NPS अकाउंट इसको कलिक करें कलिक करने के बाद एक नई विंड़ो आपके सामने ओपन हो जाएगी जिसमें आप नीचे जलें और कलिक करें लोग इन विद प्राण इस परकार की एक विंड़ो आपके सामने ओपन होगी जहां आपको अपनी आइड़ी ओपन करनी है इसमें यूजर आइड़ी और पासवट यूजर आइड़ी यानि कि आपका फ्राण नंबर जो हमने पिछली वीडियो में बताया था कि कैसे सर्च करें और कैसे दुबारा प्राप्त करें और पासवट जो मेरा सेट किया हूँ है वो भी पिछली वीडियो में आपको बता दिया गया था एक एतर पर अच्छ है स्तंतर लिखें और समिट कर दें समिट करने के बाद आपका प्राण की आइड़ी है NPS की आइड़ी वो शो हो जाएगी और आपके पास इस प्रकारगे की इंटरफेस आ जाएगी तो आप इसमें देख सकते हैं अपनी आइड़ी और इसमें अपने को प्राण नमबर देखना है कि प्राण कार्ड आपको फिर से प्राप्त करना है तो व्यू में जाए जो एक, दो, तीन, चार, पांच पांच नमबर कोलम पर जो लिखा है वी, आई, इड़ू, इसको कलिक करें और इसमें पांच वे नमबर पर लिखा है डाउनलोड इप्राण उसको कलिक कर दे जैसे आप इसको कलिक करेंगे तो आपके पास आपका प्रांच कार्ड है इस परकार इंटरफेस से शो हो जाएगा अब इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसका प्रिंट अधार कार्ड की तरह ले सकते हैं इसके लाबा उपर कॉलम लिखा है डाउनलोड एज पीडियव इसको कलिक कर लें कलिक करने के बाद कुछ सेगंड के बाद आपके पास एक नहीं विंडो दुबारा उपन हो जाएगी और ये प्रांच कार्ड है आपका जो आपके पास जो हो जाएगा जिससे आप अपनी इस्ट्री में डाउनलोड में जो पहला पहला कोलम है ये प्रांच कार्ड जो अभी डाउनलोड हो रहा है वेट करें डाउनलोड होना के बाद आपके पास इस परकार गिएक बेड़प्श्यो हो जाएगी जिससे आप अधारकार की तरह कहीं भी प्रिंट करवा सकते हैं और इसे सेंड भी कर सकते हैं इसमें दे रखा है प्रिंट और सेंड फाइल सेंड फाइल की तरह आप इसको जीमेल में या कहीं पर भी जीमेल पारसेफ सेर टो पीसी कैसे भी सेंड कर सकते हैं तो ये था आज का हमारा वीडियो जो था कि अपने अधार कार्ड की तरह दुबारा प्रान कार्ड को कैसे प्राप्त करें और या नहीं पहुंचा है तो आप इसे कैसे प्राप्त करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ चैनल को सब्क्राइब कर लें धन्यवाद